आपको भी कम टाइम में अपना dophar ka khana टेस्टी बनाना है तो एक बार इस तरीके से dal को ज़रूर बनाएं। आपके सिंपल से खाने को बना देगा बहुत ही बेहतरीन और tasty. So hello foodie, welcome to my channel. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक नीचे लाइक का बटन है उसे क्लिक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले
हम लोग प्रेशर कुकर को गर्म कर लेंगे, उसमें तीन से चार टेबल स्पून तेल डालेंगे। उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून जीरा, दो सूखी हुई लाल मिर्च और दो से तीन तेज़पत्ता। इसमें आपको एक्स्ट्रा कोई भी तड़का लगाने की ज़रूरत नहीं है। बाद में प्रेशर कुकर में ही हम लोग सब कुछ बनाएंगे, फिर भी आपकी जो dal है ना वो बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। जब तीनों हल्का से तड़कने लगे उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे दस से बारह करी पत्ता। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप डालें, वरना आप इसे टोटली स्किप कर सकते हैं, बट अगर है तो ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत ही इनहेंस हो जाती है। तो करी पत्ता हल्का तड़कने के बाद उसके बाद मैंने यहाँ पे रफली चॉप किया हुआ अनियंस डाल दिए हैं। प्याज डालने के बाद हम लोग ज़्यादा नहीं, एक से दो मिनट हमें हाई फ्लेम पे फ्राई करना है, क्योंकि हम लोग प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो ये ऑलरेडी उसमें गल ही जाती है, तो हमें इसे ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। फिर मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। नमक डालने के बाद हम लोग अच्छे तरीके से प्याज के साथ मिला लेंगे। नमक को मिलाने के बाद अब हम लोग इसमें डाल देंगे रफली चॉप किया हुआ टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे और दो बड़े साइज़ के टमाटर, दोनों की क्वांटिटी सेम लिया है मैंने यहाँ पे। दोनों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद ढक कर ज़्यादा नहीं, तीस से चालीस सेकेंड हम लोग इसे हाई फ्लेम पे पका लेंगे। आप देखेंगे टमाटर जो है वो बहुत ही जल्दी गलना स्टार्ट कर देती है। जैसे ये गलने लगे हम लोग अपने सभी मसालों को डाल देंगे। मसालों में सबसे पहले मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एक बड़ी टेबलस्पून हल्दी पाउडर, क्योंकि हम लोग dal बाद में ऐड करेंगे तो उस क्वांटिटी के अनुसार आप डालिएगा। उसके बाद one by four tablespoon लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और हाफ टेबल स्पून भुनी हुई जीरा पाउडर। सबको अच्छे से हम लोग प्याज और टमाटर के साथ मिला लेंगे। हम लोग इसीलिए नहीं वहाँ पे ज़्यादा नहीं पकाए थे प्याज और टमाटर को, क्योंकि मसाला डाल रहे हैं ना, तो मसाला के साथ कम से कम एक मिनट तक हम लोग मीडियम फ्लेम पे इसे भूनेंगे। उसके बाद एक टेबल स्पून मैंने डाला है अदरक और लहसुन का पेस्ट।
लहसुन का
पेस्ट डालने के बाद हम लोग अच्छे से भून लेंगे प्याज टमाटर मसालों के साथ। कम से कम चालीस से पचास सेकेंड इसे हाई फ्लेम पे हमें भूनना है। उसके बाद अब हम लोग इसमें dal ऐड कर देंगे। यहाँ पे देखिए मसूर का dal लिया मैंने, इसे ऑलरेडी मैंने धो लिया था अच्छे तरीके से चार से पाँच पानी में। उसके बाद हम लोग इसमें ऐड कर देंगे dal को। यहाँ पे आप चाहे तो हाफ हाफ क्वांटिटी, मतलब हाफ क्वांटिटी मसूर का dal और हाफ क्वांटिटी अरहर का dal, दोनों यूज़ कर सकते हैं मिलाकर, या आप सिर्फ अरहर का खाते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप dal कोई भी ले सकते हैं। dal को डालने के बाद इसे हम लोग मसालों के साथ कम से कम एक मिनट तक भून लेंगे। देखिए इस तरीके से, जब तक हमारा जो पानी है वो सूख ना जाए। इससे dal का जो फ्लेवर है ना वो बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही इन्हेंस हो जाता है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे भून रहे हैं ना तो सौंधेपन का जो फ्लेवर आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे dal हमने भून लिया अच्छे से। हम लोग इसमें दो गिलास पानी डाल देंगे, अच्छे से मिला लेंगे एक बारी सबको।
मसालों को, dal को। उसके बाद हम लोग प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और तीन सीटी लगने देंगे। तीन सीटी एनफ होती है, dal अच्छे से गल जाती है, क्योंकि masoor ki dal है, dal गलने में एकदम टाइम नहीं लगती है, तो इसीलिए दो से तीन सीटी एनफ है। अब यहाँ पे हमारा जो तीन सीटी लग चुका है और मैंने यहाँ पे दस मिनट के लिए इसे छोड़ दिया था गैस पे ही ऑफ़ करते, गैस को ऑफ़ करके। उसके बाद इसका जो भाप है वो निकाल लेंगे और ये देखिए हम लोग इसका ढक्कन खोल लेंगे और ये हमारा dal रेडी हो चुका है, फ्राई dal. वो भी अलग से आपको कढ़ाई में इसे नहीं फ्राई करना, कोई ऊपर से तड़का लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, फिर भी ये dal बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। पाँच मिनट का मेहनत और है एक्स्ट्रा जो आप रेगुलर dal बनाते हैं उससे। थी ना बहुत ही आसान रेसिपी। अब हम लोग क्या करेंगे, ये घाटने वाले की मदद से हम लोग घाट लेंगे। आपके पास जो भी विस्कर वगैरह है उससे भी आप कर सकते हैं। और ये हमारी फ्राई dal रेडी हो चुकी है। बहुत ही कम टाइम में, ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स नहीं, ज़्यादा कुछ बर्तन वगैरह की भी ज़रूरत नहीं है और ये चावल के साथ बहुत ही अच्छी लगने वाली है। तो एक बार तो ट्राई करना बनता है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगे। अगर अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अब मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय।